So hello guys, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेके आ गया हूँ, जो कि ग्रीनफील्ड कॉलोनी में बी ब्लॉक में होने वाली है। और ये जो प्रॉपर्टी है साढ़े तीन सौ गज में प्रॉपर्टी है। ये आप देख सकते हो इसका फ्रंट एलिवेशन, ये आपको ऐसा ही मिलेगा जैसा आप देख रहे हो। काफी अच्छा और एकदम शानदार बनाया हुआ है वुडन टच के साथ। और आप आसपास देख सकते हो, आसपास पूरी बसावट है। जस्ट सामने पार्क मिल जाता है, जहाँ ये बच्चे आपको देख रहे हैं, या येलो कलर की ग्रिल जा रही है ना, ये पूरा पार्क यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। यहाँ आप आसपास देख सकते हो पूरी बसावट है, सभी जगह आसपास लोग रहते हैं। और ये आपको दो गेट मिल जाते हैं जो कि एंट्रेंस पे। तो आइए चलते हैं अंदर। और ये अंदर चलते ही सबसे पहले ये पर फ्लोर के अकॉर्डिंग आपको ये टैंक्स मिल जाते हैं, जो कि तीन तीन हजार लीटर के टैंक रहेंगे, जो कि आपको सेपरेट पर फ्लोर के अकॉर्डिंग मिलते हैं। और ये पूरा आपको एंड तक पूरी stilt parking मिल जाती है। आप देखो काफी स्पेशियस, अगर आपके पास दो दो तीन तीन गाड़ियां भी हैं तो भी आप इजीली यहाँ पे खड़ी कर सकते हो। और इधर आपको सर्वेंट रूम मिल जाते हैं, फ्लोर के अकॉर्डिंग आपको सेपरेट सेपरेट मिलते हैं। और ये पूरा ये कॉमन, ये इधर आपका कॉमन वॉशरूम आ जाता है सामने। और ये हमारा ऊपर जाने का एंट्रेंस रहेगा। lift भी ऑपरेशनल है, lift आ जाती है। तो आइए सेकंड फ्लोर पे चलते हैं। सेकंड फ्लोर मैंने प्रेस कर दिया है, इसमें खाली थर्ड फ्लोर बचा हुआ है। अगर कोई लेने में इंटरेस्टेड होता है तो आप बता सकते हो। अब हम ऊपर जा रहे हैं सेकंड फ्लोर पे।
Second floor.
मैं इसके सेकंड फ्लोर पे आ चुका हूँ। ये हमारा कुछ एंट्रेंस रहेगा, ये आप देख सकते हो। काफी ऊंची हाइट का आपको एंट्रेंस मिल जाता है। यहाँ पे आपका एमसीबी बॉक्स आ जाता है और पीछे आपके lift आ जाती है जो कि ऑलरेडी ऑपरेशनल है। तो आइए चलिए चलते हैं अंदर। और अंदर चलते ही अंदर चलते ही सबसे पहले ये आपका ड्राइंग एरिया आ जाता है। या आप इसका एरिया चेक कीजिए, काफी स्पेशियस आपको एरिया मिल जाता है। ये सामने आपको tv panel मिल जाता है। इस सामने जो आपको वॉल पे डिजाइन दिख रहा है, ये एज it is आपको ऐसा ही मिलेगा। आप इस एरिया की False ceiling check कीजिए, False ceiling आपको एज it is मिलेगी जैसी आप देख रहे हो। और ये हमारा कुछ मेन एंट्रेंस था। इसके बाद अब मैं आपको इसका ये मेन एंट्रेंस बंद कर देता हूँ। ये हमारा आपको ये पार्टीशन आपको एज it is मिलेगा जैसा आप देख रहे हो, वुडन वर्क काफी किया हुआ है। और इधर हम एंटर हो जाते हैं तो ये हमारा डाइनिंग स्पेस आ जाता है। और इधर हमारी किचन आ जाती है जो कि फुल्ली modular kitchen आपको एज it is ऐसे ही मिलेगी। यहाँ सामने आपका मंदिर मिल जाता है जो कि एज it is रहेगा। किचन के साइड की False ceiling देखिए, यहाँ पे भी False ceiling की हुई है जो कि काफी अच्छी और एकदम शानदार लग रही है। कुछ किचन की मैं आपको ड्रॉर्स ओपन करके दिखा देता हूँ, देखिए, जो कि प्रॉपर सॉफ्ट क्लोजर के साथ है।
जितने भी आप देखोगे प्रॉपर सॉफ्ट क्लोजर के साथ है। ये आपको सेपरेट ब्रेकफास्ट टेबल मिल जाता है और इधर आपको बालकनी का एक्सेस मिल जाता है, जो कि किचन से भी आपको दिया जाए, दिया हुआ है और और इस सामने वाले रूम से भी है। तो अब मैं आपको इसका पहला बेडरूम दिखा रहा हूँ। ये हमारा कुछ पहला बेडरूम रहेगा। आप इसका रूम साइज़ चेक कीजिए, काफ़ी स्पेशियस आपको रूम मिल जाता है। आप इसकी False ceiling चेक कीजिए, False ceiling आपको एज इट इज़ मिलेगी जैसी आप देख रहे हो। सामने आपको कबर्ड का स्पेस मिल जाता है, ये कबर्ड्स आपको मिल जाती हैं काफ़ी स्पेशियस। और इधर आपको एक ये छोटा सा स्टोर रूम मिल जाता है रूम के साथ। और ये आपका अटैच वॉशरूम है। आप इसमें बाथटब वगैरह लगाना चाहो तो भी लगा सकते हो, बट आपको सैनिटरी फिटिंग जो है होके मिलेंगी, जो कि आपको बिल्डर आपको करके देंगे। और इस रूम से आपका बालकनी एक्सेस हो जाता है, जो कि रनिंग बालकनी रहेगी। ये आप देख सकते हो काफ़ी स्पेशियस आपको बालकनी मिल जाती है। ये किचन से भी कनेक्टेड है, उस सामने वाले रूम से भी कनेक्टेड है। तो मैं अभी आपको दिखाऊंगा। अब मैं आपको इसका सेकंड बेडरूम दिखा रहा हूँ। आप इसका रूम साइज चेक कीजिए, मास्टर बेडरूम आ जाता है हमारा। काफ़ी स्पेशियस आपको रूम मिल जाता है with attach washroom, with attach walk in closet. आप इसकी False ceiling चेक कीजिए, False ceiling आपको एज इट इज़ ऐसे ही मिलेगी जैसे आप देख रहे हो। और इधर से आपको बालकनी का एक्सेस मिल जाता है, जो कि मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूँ। वही सेम बालकनी आपको मिल जाती है यहाँ पे। यहाँ पे आपको सामने कबर्ड मिल जाती है और इसके साथ अटैच वॉशरूम। वॉशरूम का साइज देखिए, काफ़ी स्पेशियस आपको वॉशरूम्स मिल जाते हैं। वॉशरूम में अभी सैनिटरी फिटिंग की नहीं हुई, सैनिटरी फिटिंग आपको होके मिलेगी। और इसके बाद अब मैं आपको इसका नेक्स्ट बेडरूम दिखा रहा हूँ, जो कि थर्ड बेडरूम रहेगा। ये हमारा थर्ड बेडरूम आ जाता है। इसके साथ आपको कॉमन वॉशरूम मिलता है। मैं आपको वॉशरूम अभी दिखाता हूँ। आप पहले इसका रूम साइज चेक कीजिए, काफ़ी स्पेशियस आपको रूम मिल जाता है। सामने आपको कबर्ड्स मिल जाती है और इसकी False ceiling चेक कीजिए। False ceiling आपको एज इट इज़ मिलेगी। सभी रूम में अलग अलग False ceiling की हुई है ताकि सभी रूम की लुक अलग अलग आए। और सामने आपको एसी की वायरिंग होके मिलती है। एसी की वायरिंग सभी में की हुई है। ये अटैच आपका वॉशरूम आ जाता है, जो कि कॉमन एरिया से भी एक्सेस है। जिस एरिया से मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ ये कॉमन एरिया से है और रूम से इधर से कनेक्टेड है, जो कि आपको गेट दिया हुआ है। यहाँ से भी आप अपना रूम से एक्सेस हो सकते हैं वॉशरूम में। अब मैं आपको इसके बाद इसका लास्ट बेडरूम दिखा रहा हूँ। ये हमारा लास्ट बेडरूम आ जाता है। आप इसका रूम साइज चेक कीजिए, काफ़ी स्पेशियस आपको रूम मिल जाता है। आप इसकी False ceiling चेक कीजिए, इसकी भी False ceiling डिफरेंट की हुई है ताकि हर किसी रूम की लुक अलग अलग लगे। सामने आपको कबर्ड्स मिल जाती है, इसके साथ अटैच वॉशरूम मिल जाता है। वॉशरूम आपको जैसा आप देख रहे हो काफ़ी स्पेशियस मिल जाता है, सैनिटरी फिटिंग के साथ मिलेगा विद वैनिटी के साथ। और इधर आपको फ्रंट बालकनी का एक्सेस मिल जाता है। या आप इसकी बालकनी का साइज चेक कीजिए, काफ़ी स्पेशियस आपको बालकनी काफ़ी स्पेशियस आपको बालकनी मिल जाती है। ये बगल वाले रूम से भी कनेक्टेड है और देखिए काफ़ी स्पेशियस है और आप आसपास देख सकते हो पूरी बसावट है और जस्ट सामने आपको पार्क मिल जाता है, जो ये मैंने आपको जूम करके दिखाया है, आपको दिख गया होगा। ये पूरा हमारा पार्क आ जाता है नियर बाय लोकेशन पे, जो कि यूजुअली लोग पार्क के सामने प्रॉपर्टी मांगते हैं, आपको सामने पार्क मिल जाता है। आसपास पूरी बसावट है, जहां पे भी आप नजर घुमा के देखोगे। सो गाइस, मैंने आपको ओवरऑल पूरा घर दिखा दिया है, जो कि साढ़े तीन सौ गज में बना हुआ है, four B H K, four washroom और नीचे आपको सर्वेंट रूम भी मिल जाता है। बेसिकली फोर प्लस वन है जो कि आपको मिलता है। नीचे आपको दो दो गाड़ी की पार्किंग मिलेंगी, सामने आपको पार्क मिल जाता है जो कि पार्क फेसिंग प्रॉपर्टी है। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, और वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको इसका रेट बता देता हूँ। रेट जो है इसका डेढ़ करोड़ रुपए आस्किंग है, ऑन टेबल बैठ के नेगोशिएबल है, जो ऑन टेबल बैठने के बाद ही नेगोशिएबल है। लोग, कई लोग जो है कि बैठने से पहले ही रेट्स वगैरह पूछते हैं, वो चीज़ पॉसिबल नहीं हो पाती जब तक आप ऑन टेबल बैठोगे। Then we will discuss on table या ऑन टेबल एग्जैक्ट आइडिया आपको हम दे सकते हैं। और गाइज अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अंटिल then take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।